Hello students and Jai Hind, I welcome you all to Magnet Brains. एक ऐसा प्लाइटफॉर्म जहाँ पे क्लास 1 से लेके क्लास 12 तक सारा का सारा कॉलिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक exclusively free of cost लेकर आया जाता है. मतलब यह कि यहां गभी ऐसा नहीं होता है कि आपको किसी subject के एक या दो chapter देखने के लिए एक्सेस करने के लिए मिलें और फिर आप से यह बुला जाए कि आपको आगे का बचा हुआ content देखने के लिए या तो किसी तरीके की कोई fees देना पड़ेगी या कोई paid subscription लेना पड़े सब्जेक्स ही आपके understanding ज्यादा बैटर हो आपके concept की clarity ज्यादा अच्छी बनें बट साथी साथ आप लोग अपने careers में भी अच्छा perform कर सके हैं अच्छे अच्छे पदों पर पहुंचें देश की तरक्य और रुनती में आप लोग अपना एक योगदान दें आपका भी अ आगे से हमें अपने आज का discussion continue करना और बचे हुए आसन बगरा जो हैं हम लोग आज के session में देखेंगे शुरू करता है संस्कृत लाइंग्वेज में पद्म जो वर्ड होता है पद्म वर्ड का मतलब होता है lotus ठीक है जी याद रखिएगा पदमासन में जो यह पद्म शब्द आ रहा है यह संस्कृत भाषा का शब्द है पहली चीज़ अब यह जो संस्कृत भाषा में पद्म हूता है Iska मतलब होता है Lotus पद्मासर जो जो है जिसमें जनरली बैठा जाता है या फिर एक सातक जो है जनरली इस आसन में बैट कर धियान वगर लगाता है और ऐ Сारे चीजें करता है जनरली आप लोग आप देखा भी होगा खासतोर पर नीचे बैट कर खाना खाया जाता है उसमें बोला जाता है आप से जलरली बोला जाता है कि आप आलती बालती मार कर खाना खाईए या फिर क्रॉस लेट कर खाना खाईए इंगलिश में जो बोलता है आसा एंड थोड़ा सा अपनी स्पाइन को एरेक्ट कर खाईए तो वह बिसिकली पदमासन ह है इसमें आपके जो पैर हैं जब आ बैठ आयए इस लिए इस आशन का नाम जो है पजमासन रखा याद रखिएगा पदमासन जो है बिसिकली साधकों का और नॉर्मल जो हमारा बैठने का पॉश्यर है कल्चर में वो कहीं ना कहीं पदमासन से निकल कर आता है कभी आप लोगोंने सोचा नहीं होगा इस बारे में मगर कभी गौर करिएगा जनरली हम लोग सब कॉंटिनेंट में या हो कि आप नीचे बैठके क्रॉस लेग हो कि अपने पैरों को इस तरीके से करके बैठी है बड़ा मुश्किल हो जाता है उसके लिए मगर क्योंकि हम लोग बच्पन से वो चीज करते हो आ रहा है तो इतना दादा प्रॉब्लम जो हमको नहीं होती है उस चीज के साथ में तो यह जो है traditional posture है generally इसी में बैठने की जो है ना सिर्फ आपका आसन करते वक्त बलकी भोजन करते वक्त और नॉर्मल अगर आप बैठके किसी के साथ में debate and discussion भी कर रहा है नीचे अगर जमीन पे बैठे हैं तो यही जो है posture वगरा में आपको बोला जाता है बच्पन से कि आप तो कही ना कही आप notice करिए कि जाने या जाने आप जो है कही ना कही पदमासन वगरा की practice करते आए हैं कम असकम उस posture में जो है आप बैठने आए और बाकी सारी चीज़ें आपको बताई दी है कि इसको पदमासन इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें आपके बैठने के बैठना है सबसे पहली चीज़ तो यह आप जमीन बेट गए और उसके बाद में आलती बालती मार किया cross like करके बैठना है उसको English में लिखा गया और उसके लावा कुछ नहीं है कि आपने अपने सीधे वाले पैर को उठाया और उसको फोल्ड करके आपने अपने अपने रा को एक तरफ रखा दूसरा वाला जो हाते इस तरफ दूसरी तरफ रखा और इस तरीके से जो होने के बाद में इस मुद्रा में बैठ गया अब यह जो चीज़ है यह कहलाती है पदमासन ठीक है एक दम रिलाक्स आप बैठे हुए आप एक मिनिट के बोलोगी कि यह कैसा आस है'llaazan की हम लोग बचपन से खास तरफ पर वो लोग जो नीचे बैडटके खाना खाते हैं और प्राक्टिस कर रहें कम असकर इंडिया में तो इसके अच्छी खासी प्राक्टिस होती है बाहर शायद का यह जो इतना नीचे बैठने का इतना चलन नहीं इ nehme इतनी को अपनी रीड की हड़ी को एकदम जो है स्टेट रखना है और नॉर्मली ब्रीद करना है पदमासन ध्यान लगाने के लिए बहुत आपका आइडियाल आसन है अगर आप इस तरीके से बैठ कर आंखें बंद करकर अपनी सांजों पर फोकस करें तो इस तरीके से बैठ कर आप आप मेडिटेशन की मोड में भी जो है इस आसन में बैठ कर जा सकते हैं तो इस तरीके से बहुत सिंपल है बहुत इजी है और हम लोग जाने एंजाने सबकॉंशन से बच्छमन से करते आही रहें तो इसमें ज्यादा कुछ समझाने के लिए हैं ग्राउंड पर बैठ ही है क्रोस लेग होकर और फैंसी तरीके से बोलना है तो इसको ऐसे बोल सकते हैं उल्टा वाला पैर फोल्ड करकर सीधे वाले की ठाई पे रख लीजे इस तरीके का पॉस्छर बनेगा उसके बाद में ध्यान मुद्रा लगाई है इस तरीके से और एक दूनों हातों की जो ध्या इसका ध्यान रखना है, सबसे पहली चीज़ तो यह कि आपका जो फुट है, उसको हमेशा अपोजट थाई पर ही रखना है, ऐसा नहीं है कि आप अपने फुट वगरा को अपोजट थाई पर ना रखना है, उसका थोड़ा आगे निकाल दें या थोड़ा घुटने के आसपा परना चाहिए, तीसरा आपको आगे की तरफ जो है इसमें लीन करने से बचना है, अगर आप पदमासन में बैठे हुए हैं, तो जहां तब हो सके स्पाइन को इस तरह से इरेक्ट रखकर बैठिए, और आगे की तरफ जो हैं पीछे की तरफ ना जाएं, इधर ना जाएं, इस तरह से जो है आगे पीछे ना हूँ, आप सिर्फ एक स्टेट जो है एक पॉस्चन में बैठे हैं, अगर आपके घुटने में दर्ध हो रहा है, अगर आपके घुटने में कोई छोट लग गई है, इस तरीके की परिस्तिती में हैं, तो फिर इस तरीके की यह जो आसन है पिर इसको आपको avoid करना चाहिए तब इससे बचें अगर कोई such issues नहीं है तो practice करें अगर pain हो रहा है किसी बात को लेकर ligament में कोई issues है या फिर अगर कोई injury लग गई है तो फिर जबूर आप इसको avoid कर सकते हैं फिर इससे बचें अब यह करने का फाइदा किया अखिर अगर आप यह आसन लगा रहे हैं इस particular posture में बैट रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो benefit होगा नहीं तो यह ऐसे तो आप करोगे नहीं तो इसका जो advantage है इसका जो benefit है वो यह है कि पदमासन में बैट कर जब आप आपका अगर आप straight आपका जो रीड की हड़ी उसको straight direct रखकर अगर आप सांसे लेते हैं अगर आप deeply breath वगरा करते हैं इन सब चीजों के चलते होता क्या है कि आपका मन शान्त होता है और tranquility वगर आपको attain होती है आप एकदम peaceful state of mind में पहुंच जाते हैं meditative होने लगते हैं it tones up the nerves of of it tones up the nerves of of causex and causex and sacral region by supplying them more blood यह जो पूरा का पूरा आपका portion होता है पेड में जो नीचे की तरफ में आपका इलाका है यहां पर जो इसे आपका आप आदी हो जाते हैं तो आपका नर्स वगरा हैं वो ज्यादा बैटर तरीके से काम करती हैं क्योंकि यहां पर ब्लड वगरा आप ज्यादा मातला में सप्लाइ होता है इसके इलावा आपकी डाइजेस्टिव प्रोसेस वगरा है वो इंप्रूव होती है और पॉंस्टिपेशन का अगर इशू आ रहा है तो वो इसके इलावा अगर इस पर्टिकुलर पॉस्टिर में बैठेंगे तो इससे कंसेंट्रेशन और मेमुरी वगरा जो होती है आपने नोटिस भी किया होगा कम असकम पुराने टाइम पीरेड में भी जो होता था एक दोर पीडियां पहले तक आपकी चकौटी जैसी होती बैठने के लिए चोटा सा जो है टेबल बनाया जाता था और उसी पर जो है बैठकर जो भी आपका काम बगएरा किया जाता था अगर आप मुखास तरफे मुंशियों के पास में और स्टूडेंट्स के पास में इस तरीके की चकौटियां हुआ करती थे आप ग्राउंड प बैठने का यह फाइदा भी होता है कि आपका कंसेंट्रेशन और आपकी मेमुरी बगएरा जो है बढ़िया बनी रहती है तो इस पॉस्चर में बैठकर अगर आप पढ़ाई करेंगे तो उससे आपकी एक आगरता जादा बैठर रहेगी आपकी मेमुरी जो है जादा लंब तो यह जो है आपका पदमासन हम लोगों ने देखकर खतम किया अगला आसन बहुत इंपोर्टेंट है और बहुत कामका है इसका नाम है बजरासन अब इसके बारे में हम लोग बात्चीत करेंगे वज्र का मतलब होता है एड्मेंटाइन यानि कि जो एकदम अड़ गया है जो एकदम मजबूती के साथ में खड़ा हुआ है जो एकदम आपका पथर की तरह जो है बज्र की तरह मजबूत है तो बज्र का मतलब होता है अड्मेंटाइन अब यह माना जाता है कि इसकी आप लगाता है प्रैक्टिस करें तो शरीर एकदम बज्र जैसा हो जाता है या इसलिए इस आसन का नाम जो है वजरासन दिया गया है अब यह जो है इसको एक meditative posture भी माना जा सकता है क्योंकि इसमें बैठकर भी आप ध्यान लगा सकते हैं जिस तरह से आप इस पर्टिकुलर आसन में बैठकर ध्यान लगा रहा है तो फिर फाइनल स्टेज जब इसकी आती है क्योंकि पूरी की पूरा एक आसन लगाने के बाद में फाइनल स्टेज आएगा इसके बाद में अपने नॉर्मल पॉस्चर में लॉट सकते हो तो वो जो फाइनल स्टेज उसमें फिर आप अपनी आखेšब बंद करकि अपनी साजों फोकस कर ले तो वहां से फिर ञेत behavior में बैठकर ध्यान वगेरा भी कर सकतें इस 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 की प्रैक्टिस करनेके बाद कि लिए उसकी और ठीक रहता है ठीक है ठीक है जी तो अगर आप से यह पूछा जाए कि वजरासन की खासियत क्या है बाकी सब चीज़ें अपनी जगे इतर हैं मगर यह अकेला ऐसा एक मात्रासन है जो खाना खाने के जस्ट बात प्रैक्टिस किया जा सकता है भी तक जितनी अपने बातचीत करी जिपने क्या बोला था या बातचीत आ र बढ riff कर अगर खाना खाया है उसके बाद में भी आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं तो अरिक में बताओंगा अब इस तरीके की प्रोसेस होती है यह देखने में कितना सिंपल लग रहा है आप में से बहुत लोग बैटते होंगे इस तरीके से तो वो जाने अन जाने consciously subconsciously basically वजरासन की प्रक्टिस ही कर रहा होते हैं मगर इस तरीके से जो है इसमें बैठा जाता है अब देख लेते हैं इसको जिस तरीके से standard जो इसका बताया गया कि किस तरह से practice करनी है तो आपको sit with legs extended together hand by the side of the body palm resting on the ground and fingers pointing forward this is dandasana आपने क्या करना है अपने दोनों पैरों को extend करना है hands को जो है अपनी body के side में रखना है और ground पर rest करवाना है और fingers जो है आगे की तरफ होनी चाहिए इसको dandasana बूला जाता है मतलब क्या आप बैड़ गए अपने दोनों पैर अपने आगे की तरफ में किया हूँ है साथ में जोड़े रखे हैं दोनों हाथ जो है side में रखे हूँ है ground के उपर और इस तरह से आप बैठे हूँ है यह आपका dandasana कहलाता है इस dandasana से फिर आप जो है वजरासन की तरफ जाते हैं सबसे पहले आप dandasana में अपना एक पैर है उसको मोडते हैं और इस तरह से मोडते हैं कि आपकी जो नी है उसको आप अपना राइट वाला आपका जो राइट जो आपका पैर है उसको अपने राइट बुटक के नीचे रखेंगे और जो लेट वाला पैर है उसको आपने लेट वाले बुटक के नीचे रखेंगे और कुछ इस तरीके की पूरिशन बन जाएगी अब देखिए इस वाले आदमी का सीधा वाला आपका पैर है वो आपके सीधे वाले बुटक के नीचे आ रहा है और जो उल्टा वाला पैर है उसके उल्टे वाले बुटक के नीचे आ रहा है यही बात यहां पर है इनका एक पैर जो है इनके आपके राइट वाला पैर जो है राइट वाले बुटक के नीचे है और आपका जो लेफ्ट वाला पैर है वो लेफ्ट वाले बुटक के नीचे ह आप जिस particular posture में बैठ जाईए इसके बाद में आपके जो दोनों हाथ हैं जो अभी तक आपने ground पर रखे हुए तो दंडासन में इनको उठाईए और इनको जो हैं अपने इन दोनों को जो हैं अपने अपने गुटनों पर रखना है मगर उसके पहले एक चीज और होती है place both the heels apart and the big toe touch and overlap each other अब यहां पर आपने दोनों पैरों को इस तरीक दोनों आपके जो पैर ने फोल्ड करकर आपने बुटक्स के पीछे टच करते हुए लगा लिए और इस posture में आप आके बैठ गया हैं अब आपने दोनों जो heels हैं उनको apart करना याने कि आपके जो पीछे के तर में आपके पैर वगरा हैं यह दोनों heels आपस में टक्राने नहीं चाहिए इनके बीच में थोड़ा से distance आपको maintain करके रखना इनको मिलाना नहीं है जब आप इस तरीके से मुड़के बैठ गए तो मुड़के बैठने के बाद में मुड़के बैठने के बाद में यह जो आप करवा दिया अब जो toes वगरा है थोड़ा से एक दूसरे को touch करते रहें और overlap करते ना इस तरीके के posture में आपको बैठना है पूरी process के वक्त में आपको अपने spine वगरा इरेक्ट रखना है और आपके बुटक्स वगरा को इस तरीके से position करना है कि heels के बीच में space वगरा जो है बना रहा है ठीक है जी heels वगरा के बीच में space बना रहा है अब दोनों जो आपके हाथ वगरा है इनको उठाके अपने अपने respective knees वगरा के उपर रख लेना है इस तरीके से आप इस particular posture में इस तरीके से आप इस particular आसन में आ सकते हैं अब यह जो आपका अपने आसन लगा लिया है बजरासन अब इस particular आसन से अपनी नॉर्मल रेस्ट की स्टेट में लोटना चाहते हैं तो सीधा सबसे पहले आपने क्या करना है सबसे पहले आपने थोड़ा सा आपने right side को bend कर जाना है और सबसे पहले अपना left leg जो है उसको release करकर extend करना है आगे की तरफ में इसी तरीके से फिर आपका left hand side थोड़ा सा चुक जाना है और right वाला आपका जो पैर है उसको निकाल कर आगे की तरफ में extend करना है फिर से आपक तो इस तरीके से जो है यह पूरा का पूरा आसन लगाया जाता है क्या किया जा रहा है सबसे पहले दोनों पैरों को अपने घुटनों के उपर रखा इन दोनों को अगे की तरफ में घुटने टच कर रहे हुआ करें को इस तरीके से अपने इरैक्ट करके बैठना है ठीक है अपने दोनों हाथों को अपनी नीज वगरा की ऊपर रख कर यह जो आसन कहलाता है इसको क्या बोला जाता है वजरासन अब इसमें कुछ डूंड सांगा ध्यान रख लें फिर आप लेट की तरफ में चुके हैं आपका जो सीधा वाला पैर है उसे निकालें एक्दम स्टेट कर लें और उसके बाद में फिर आप पहले फिर से दंडासन में आगए और यहां से फिर आप नॉर्मल पॉस्चर में लोट सकते हैं तो यह जो है इस तरीके से अग आपने घुटने और थाइस जो हमको मिला कर जोड़के रखना है जब आप बजरासन में बैठे हुए हैं आपकी जो हील्स हैं वह बाहर की तरफ निकली हुई हुई होनी चाहिए याने कि आपके हिप्स वगरा से टकराती हुए भी आपकी हील्स बाहर की तरफ सोड़ी सी ज जो है पॉशर वगरा ले रहा है जिससे आपके जो स्पाइन है उसके उपर बहुत जादा अगर आपका स्ट्रेस वगरा पढ़ रहा है इसके अलावा अगर आपको एंकल में चोट लगी हुई है नीमे अगर पेन है तो फिर आप इसको को आवाइट कर सकते हैं इससे फिर आप बच सकते हैं अगर घुटने में चोट है या किसी तरीके की प्रॉब्लम आ रही है तो मत करिए इसके बाद की बात कर लेते हैं अब यह जो हासन है इससे होता क्या है आपकी थाई की मसल्स और आपके जो काफ की मसल्स हैं पीछे की तरफ में आपका जो लोर लेग है उ चीज़ दूसरी चीज़ यह कि से खाना वगरा चुह है असानी से डाइजेस्ट हो जाता है वजरासन वगरा में अगर आप बैठेंगे तो डाइजेशन का अगर इशू हो रहा है तो वह सारी सारी चीज़ना सौल हो जाती है तीसरा इट प्रोवाइट फॉर्म बेस्टु केलवा यह आपकी स्पाइन को अच्छा बेज देता है और अगर आपकी स्पाइन एक रखता है और आपको देखनेके लिए है तो फिर यह आसन जो है स्टुडेंट्स के लिए बोला जाता है फाइदे मंदर आ तो आप लगा सकते हैं खाना खाने के बाद में इस तरह से बैठें दो फाइदे होंगे पहला तो खाना आसानी से डाइजेस्ट हो जाएगा कोई इसके अगर आपने लाइफ लॉंग प्राक्टिस बना ली तो आपको कॉंस्टिबेशन की प्रॉब्लम कभी नहीं होगी और स्टमक रिलेटेट बहुत से इशूज बगरा से आप बच जाएंगे खाना खाने के बाद 10-15 मिनिट 20 मिनिट कुछ भी आप जो है इस तरह से वजरासन में बैट जाएं आगे मोबाइल रखके कुछ देखते रहा हैं अगर बोरियात लग रही है मगर इस तरह से अगरा बढ़ाने के लिए इंप्रूव करने के लिए वजरासन एक बड़ा चासन माना जाता है चले आगे बढ़ता है इसके ब सारी चीजों के बारे में हम लोग बात्चीत करें देखता हैं से भदरासन में जो शब्द भद्र आ रहा है ये भी एक संस्कृट शब्द है संस्कृट में भद्र का मतलब होता है नोबल पीसफुल या फिर जेंटल किसम का जो इनसान होता है उसके लिए शालीन या जो हम कई बार बोलते हैं कि बड़े भद्र इंसान है बड़ी भद्र महिला है बड़े बद्र पुरुश है तो वहाँ पर जो भद्र शब्द आता है उसका मतलब होता है नोबल अब यहाँ पर नोबल शब्द का इस्तिमाल किस संस में किया गया है तो यहाँ पर नोबल का इस्ति भाशा में नोबल और यहां पर भधरासन लगाने से मतलब यह है उस ग्रेस की बात हो रही है जो आपको अवेकनिंग के फॉर्म में मिलेगी जब आप लगातार योग की प्रैक्टिस करते चले जाते हैं चलें आगे बुड़ते हैं आप इसको किया कैसे जाता है वड़ा को आपने एक दूसरे के साथ में जोड़ रखा है और उसके बाद में इस तरीके से अपने हाथ से जो हैं को पकड़ रखा हुआ है और अग्दम आपका जो स्पाइन वगरा है इरेक्ट करकर अगर आप बैठे हुआ हैं तो यह जो चीज है क्या लाती है भजरासन कैसे लग आपका फिर से दंडासन लगा लिया है आपने की आपने की आपने दोनों हाथों को साइड में इस तरीके से रखा हुआ है पाम्स वगरा ग्राउंड से टच कर रहा हूं पैर आगे के तरफ में स्ट्रेच ना ठीक है फिंगर शुड रिमें टुगेदर पॉंटिंग यानि कि आपके घुटने के नीचे का जो पैर वगरा है उसको आपका दंडासन से मोड़ना शुरू करना है और मोड़ते मोड़ते दोनों को इस पॉस्चर में लाना है कि दोनों के आपके जो तल्वें हैं या फिर दोनों की जो आपकी हील्स वगरा है वो एक दूसरे के सा head neck and back should be straight अब आप इस तरीके से बैठे हुआ हैं आगे की तरफ में आपके जो दोनों knees हैं वो जुड़े हुए इनको थोड़ा सा खीच कर आप जो आगे ला सकते हैं लेकर आए इस पूरी प्रक्रिया में आपकी जो इस तरीके से जो है इस तरीके से जो है आप लगातार प्रैक्टिस कर सकते हैं इस तरीके से जो है आपना बैठ सकते हैं जितनी देर तक आप अपने दोनों आपके जो पैर हैं को पकड़ के इस तरीके से जब तक आप बैठ सके हैं बैठने के अब लगाता है ठीक है जी तो यह जो चीज़ है यह कहलाती है दंडासन अब इसमें जो डूज और संत्रोला सा उसकी बात कर लेता है सबसे पहला तो यह कि आपकी प्रकरिया जब आप कर रहे है तब कि या फिर किसी पे तरीके आप इसलाक नहीं होना चाहिए दूसरा कीज शुडबी दूसरा है नीज शुडबी टेश्ट अन दा ग्राउंड आपके जो दोनों नीज बगरा हैं वो आपके ग्राउंड पर टकरा रहे हैं तीसरा अवाइड एक्सेसिंग आर्चिंग ऑफ दा स् में आप उनको आगे की तरफ तो बढ़ा रहे हो मगरा वैसा भी नहीं है कि आपसे बरदाश नहीं हो रहा आप उपनी शंता से ज्यादा खीच रहा हो बिना मतलब मैं जोश या मोटिवेशन में आके भाग मिलका भाग के गाने सुनते हुए अगर आप यो कर रहे हो बहुत चला कि बहुत ज़्यादा मोटिवेट होगा और बिना मतलब आपनी कैपसिटी से आगे कीचना तो फिर उस चक्कर में इंजूरी होने का ख़जरा बढ़ जाता है तो जितनी आपकी कैपसिटी आपको सिर्फ महीं तक जो है इसको कीचना उससे जादा अपनी कैपसिटी के बियांड पुछने करना है बाकि यह जरूर है कि प्रैक्टिस करते करते लगाता है इसकी कैपसिटी वगरा बंती चली जाती है अब इसके बेनिफिट्स वगरा यह हैं कि आपका जो लंबर रीजन होता है यानि पीछे की तरफ का जो आपका रीड की एड़ी का लोवर पोर करकर रख सकते हैं महिलाओं की जो खास तोर पर फिजिकल प्रॉब्लम्स वगरा होती है उसके केस में यह काफी ज़्यादा बेनिफिशल होता है प्लस चाइल्ड बर्थ के वक्त में अगर आप इसकी प्रैक्टिस वगरा करते हैं तो इससे आपका जो चाइल्ड बर्थ है दो आवे इसके वीं आपका कंसेंटरेशन यह एकागरिटा बढ़ती है इसे वी एकागरता जो आपके मन को साथ कूल हो जाता है और शान्ती से फोकस करने हैं चलें अगला आता है उस्तरासना क्या होता है उसके बारे में बातकरते हैं देखिए उस्तराशन में उष्टर शब्द जो आ इसका नाम जो है उष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् और ये एक आपका दूसरे साइड से विव है साइड फॉरंट विव दोनों आप कहा सकता है इस तरीके से जो है आप बैठे हो यह आपका वजरासन की लाता है ठीक है ज़ा अब कुस्टरासन की शुरुआ ह Tutaj जो है वो वुजराशन के साथ में होती है उस्तरासन यह बोलता एगि सब से पहले आप बेड़ासन में बैड़ जाएए एक बार जिब बैड़ा संस में बैडग गाये त्वजरासन थर्फलो उसकी बैठने के बाद में आप नील यह निल नील डाउन की पूजिशन होती है घुटनों के बल जो है आप जमीन पर खड़े हो जाए पहले आप वजरासन में बैट गया वजरासन के बाद में आप अपनी बॉडी को थोड़ा से ऊपर उठाए और गुटनों के बल जैसे आप जमीन पर बैठे हुए कई बार इस तक आपको डिस्टन्स पर रखना है तोस वगरा जो है वो पीछे के तरफ में पॉइंट करना चाहिए और आपके फ्लोर वगरा की उपर रेस्ट कर रहे हूं यानि कि आप नील डाउन करके जो है बैठे हुए है आपका नील डाउन करके जो है आप पॉडिशन में है आ आप इस पर्टिकुलर पॉडिशन में आप नील डाउन की पॉडिशन में वजरासन से आगा है अब सांसे लेते हुए जो है आपको पीछे की तरफ में बेंड करना है जैसे इसमें आपको ये बंदा पॉडिशर दिखा रहा है इस तरीके से सांसे लेते हुए आपको पीछ वाला हाथ जो है उसका पाम आप सीधे वाले की हिल पर रखोगे उल्टे वाले का हाथ जो है आप पाम जो है वाप उल्टे वाले की हिल पर रखोगे और इस तरीके से जो है आप एक अच्छा पॉस्चर वगरा जो है आपका बना कर तयार कर लेंगे ठीक ये अब जब आप इ रख्रिया रहेगी पहले वजरासन में बैट गा है वजरासन से फिर आपने पेरों की फीट के उपर उनको रख दिया है और ये पॉस्च्छर जो है आपने फिर पकड़के बैटे हुआ है ये कैमल की तरह जो है रिजम्बल करता है इसलिए इसका जो नाम है वह उस्त्रासन पड़ गया क्योंकि उस्त्रे जो है वो आपके उठ को बोला जाता है संस्क्रित में अब ये पॉस्चर जो है आप पकड़ के रखें फाइनल पोडिशन में थाइस विल बी बर्टिकल डू दू दा फ्लोर एंड एड टिल्टेड बैकवर्ड तो आप ये उस्त्र आपका जो आपका जो सर है वो पीछे की तरफ में तिल्ट कर रहा है वेट अब पूरा शरीर है उसका जो वेट है वो आपके हातों और आपके पैरों की उपर एकदम इवनली सपोर्टेड है इस वक्त में अगर सपोर्टेड नहीं तो वैसे भी बैलेंस नहीं बनेगा तो इसके बाद में फिर से आप अपना सांसे जो हैं लेते हुए आगे की तरफ में आए और बेंड डाउन नील डाउन से फिर से आप अपना वजरासन की पूरिशन में वापस आ जाएं और रिलाक्स करें इस तरीके से आप ये पर्टिकुलर ऊष्टरासन की प्रैक्टिस वग नहीं नहीं रहेगा उतना आपको फाइदा वगरा इससे होता हुआ नहीं देखेगा दूसरा जब ये पूरी की पूरी आपकी बेंडिंग और आपका पीछे की तरफ में जुकना और सारी प्रोसेस चल रही है आपने बहुत ध्यान रखना है कि जर्क नहीं लगना चाहिए जर्किंग दर बाडि वाइल बेंडिंग बेकवर्ड पीछे की तरफ मुड़ते वक्त में आपको जर्किंग से बचना है जर्क आवाइड करना है अगर आपके शूल्डर फ्रोजन है एक चीज अगर आपको वर्डिकों की समस्या हो रही है अगर आपको हार्निया है तो उस इसी इनसान का वजन बहुत जादा है फिटनेस वगरा बहुत खराब है तो यह पुरा लगाते भी ना बने तो जितना करते बने आप उतना कर लीज़े और उसके बाद में फिर आपनी नॉर्मल पूरीशन या वजरासन में आ जाएगे फिर प्रैक्टिस करिए होते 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 हैं वक्त के साथ में बजरासन लगने भी लगेगा और यह वाला उष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष से आपकी गर्दन का भी दर्द जाता है और आपके बैक का भी जो है दर्द वगएरा जाता है इसके पीछे की जो मसल्स वगएरा कि एक तो वह और इसके लावा आपके जो हेलफुल थाबित होता है यह संग अगर अगर इस तरीके से उसको करता है चलें आगे बढ़ता है अब अगला आता है शशांग का सन अब शक्षांग का सन क्या होता है किसका बारे हम लोग बातशीद करेंगे देछ इसका बैरे Joe लो चाहते है speaking क्या किया करना है क्या करना क्य जो है Rabbit का एक शेप ले लेती है या फिर more or less Rabbit के शेप को resemble करती है इस लिये इस पर्टिकुलार आसन का शुद जो है शाशांक आसन पढ़ा है या फिर शाशांक का पेट का असना इसको बोलता है वजा क्या है रैबिट का शेप क्योंकि आपकी बौडि ने ले लिया है rabbit का shape क्योंकि आपकी body ने acquire कर लिया है तो उसके basis पर उसको शशांग आसन जो है नाम दे दिया गया है और शशांग word का मतलब क्या है rabbit चले आप इसकी practice वगरा कैसे की जाती है इसमें कैसे आप बैठते हैं तो उसके पहले photograph में आपको दिखा देता हूँ more or less यह जो है आपकी final posture या final position बनती है इसको शशांग आसन बोला जाता है कैसे करते हैं जरा उसको देख लेता है सबसे पहले तो आपको वजरासन में बैठना है जब एक बार आप वजरासन में बैठ गए और वजरासन में बैठ कर आपने अपनी spine को जो है अच्छे से erect रखा है उसके ब और साथ में आपके toes वगरा जो हैं वो साथ में जुड़े रहने चाहिए important बात है इस पर ध्यान रखेंगे कब से पहले क्या करना है spread both the knees wide apart आपको अपनी दोनों knees वगरा को जतना हो सके उतना जदा खोलना है और toes वगरा जो हैं वो आपके साथ में जुड़े रहने bend forward from the waist with the arm straight एक बार जब आपने इतना कर लिया आपने toes को टेच करके अपनी knees को जतना हो सकता तो उतना जदा खोल लिया अपने दोनों हातों को अपने दोनों palms को उसके बीच में रखा उसके बाद में क्या किया है आपने उसके बाद में आप exhale करते हुए सांसें छोड़ते हुए आगे की तरफ में bend करें हैं वेस्ट से आपका जो कमर है उसके नीचे से वेस्ट आप करके आपका जो वेस्ट आपकी जो कमर है वहां से आप नीचे की तुरफ में बेंड करते वक्त आपकी जो ब्रम के बेंड शुड़ते होगे और बढ़ानारा है और कुछ इस तरीके की position में जो है आपको आते चले जाना है इसके बाद में chin and chest should be resting on the floor अब आपका जो ये chin है और आपका जो chest वगएरा है आपका floor पर rest करना चाहिए and इस particular position को maintain करने के लिए आप जितना हो सके उतना जादा आगे की तरफ जो है अपना नजर वगएरा को बना रखेंगे and उसके बाद में जितनी देर आप इसको पकड़ के रख सकते हैं उतना देर इस आसन को पकड़ के रखें तक उसके बाद में पर सांसे लेते हुए फिर से अपनी normal posture में आए अपने जो knees वगएरा के बीच में distance बन गया था उसको कम करें और फिर से आप वजरासन में आकर relax कर सकते हैं तो शशांगासन लगाने के लिए क्या किया जा रहा है सबसे पहले वजरासन में बैठ गया है वजरासन में आपकी spine इरेक्ट करकर बैठ गया टूस को टच में रख कर या टोस को kontak में रख कर अपने नीज को जतना वसके इतना पस्ट किया दोनों हाथों को बीच में रखा उसके बाद मैं एक्षेल करते हुए आप आगे की तरफ में बेंड किये हैं और जबतना आप बेंड करते चलेगा ये अपने अपने 10 seconds 12 seconds जितना पकड़ रखो उतनी तिर तक पकड़ रखने और maintain रखने के लिए पूशन को आपको आगे की तरफ में जो है फोकस रखना है अपनी आखों से जो है आखें आगे की तरफ में आपको देखते रहना है इसके बाद में जब अल्टीमेटली इस पर्टिकुलर पूश करते हैं इने करते हो वापस आजाए उसके बाद में बजरासन में रिलाक्स कर सकते हैं इस तरीके की जो पूरेशन है इसको हम लोग पूरा अपना शशांक आसन बोलते हैं अब इसके डूस लोन्स में सबसे पहली चीज जो आती है वह यह है कि आपको पूरे खास्चर में फाइनल stage में आपका क्योंकि जब आप जो क्रा रहा हैं उस वक्त में खास तौर पर आपको बैक जो आपके यहां से उटने नहीं है जाहिए जैसे अब यहां जो hips वगरा है वो उपर की तरफ में उठने नहीं चाहिए, feeds वगरा के साथ में contact में रहने चाहिए, इस आसन की practice करते वक्त में आपको अपने hips वगरा को उपर की तरफ में नहीं उठाना है, ठीक है, आप इसके benefits क्या है, सबसे पहला benefit यह है कि आपके जो reproductive organs होते हैं, वगरा है, साइटिका की nerve वगरा को काफी हद तक relief करता है, इसके चलते हैं, एक तो आपको साइटिका का pain नहीं उठाया कभी, अगर हो रहा है तो उसमें काफी ज़्यादा beneficial यह थाबित हो जाता है, इसके लावा stress हो गया, anger हो गया, इन सारी चीजों को reduce करने में बहुत ज़्यादा योगदान है, तो यह पर्टिकुलर आसन उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा का है, जो बात बात पर जो हैं तुनक मिजाजी करते हैं, जिनको रह रहे के गुस्सा आ जाता है, shot tempered हैं इस तरीके से, जिनको रह रहे के बहुत ज़्यादा stress होता है, छोटी छोटी बातों पर दिमाग अब पचास तरीके के जो हैं हवाई के लिए बना कर एकदम से anxiety दे रहता है, अब अगला जो है वो आता है उत्तन मंडूक आसन या उत्तन मंडूक आसना, तो उत्तन मंडूक आसना को क्या होता है, इसके बारे में लोग बाक्चीत करेंगे, देखिए उत्तन का मतलब होता है अपराइट, यानि कि अविग्दम आप उपर की तरफ में खड़े हुआ है, या उपर की तरफ होके खड़े हुआ है, और मंडूक का मतलब होता है फ्रॉग, ठीक है, तो उत्तन मंडूक आसन बेसिकली इसको इसलिए बोला जाता है, क्यों इसलिए इसको उत्तन मंडूक बोला जाता है, और काफी बेनीफिचल है, इसके भी डूस और दोंस बाकी सारी चीज़ें देखता है, पहले हम लोग यह देख लें कि यह किस तरीगे से लगाया है, जाता है, जब फाइनल पॉस्चर आपका बंकर तयार हो गया, उत्तन मंडूक का तो किस तरीखे की का जो है यह आपका बोड़ी पॉस्चर देखता है, तो एक बार देख लें से बोड़ी पॉस्चर आपका इस तरीखे से दिखता है, इस तरीखे से जो है नजर आता है, कै आप बैट गए उसके बाद में की spread both the knees wide apart with the toes remaining together अब इसमें भी हम लोगों ने इसके पहले वाले शशांग आसन की तरह ही क्या करना है अपनी knees को जितना हो सके उतना जारा wide open करना है जबकि हमारे जो दोनों के दोनों toes वगरा हैं वो साथ में जुड़े होने चाहिए उसके बा वाला हाथ उठाया इसको उठाके shoulder के उपर さे आपका जो लेट वाला कंदा उसके पीछ़ए रखना है और यह वाला हाथ जो है उसको ऊठाके अपने तुनों हातों को पीछे की तरफ में रखना है आपने जो alternative आपके जो shoulders वगir हैं उनके उपर बस वही यहां पर लिखा ह हुआ है कि अपने सीधे हाथ को उठाओ, फोल्ड करो, शूल्डर की यूपर रख दो पीछे की तरफ मे हैं। आपको मैंटें करने किशोर से तो जब आप लगा लोगा तो तो कुछ इस तरीकी कि पृस्तित आपकी हो जाएगी अब यह जो है लड़का इसके पैर में पीछे की तरफ आपके जो टोस वगज़ा है वो जुड़े हुआ हैं आपकी जो नीज वगज़ा है जितना यह ओपन कर सकता था इसने अपने शमता के अनुसार ओपन कर लिए इसी तरह से यह लेड़ी जो हैं जितना यह ओ अद्वों पर रखा तो इस तरीके का पॉश्यर या इस तरीके की पॉडिशन बगरा जो है बंकर तैयार हो जाती है इसी को जब इसी को जो है उत्तन मंडूक बोला जाता है ठीक है जी अब ये पॉश्यर या फिर विटेन रखनी है वाइल कमिंग जितना देर आप रखना क्योंकि इसमें को खास stress भी नहीं पड़ता वाड़ी के उपर आप रखो गए करके देखिए का कोई इसमें stress या मुश्किलात नहीं आएगी तो जितना दिर आप इसमें रहना चाहो एक आद मिनिट दो मिनिट तीन मिनिट जितनी दिर आपका मन लगे उसके बाद में फिर नॉर्मल पूरीशन में लाना है अब जो आपने एक दब दोनों नीज को खोल दिया थे इनको फिर से अपना नॉर्मल वापस पॉस्चर में लेकर आना और वजरासन में थोड़ी दिर बैट के रिलाक्स करना उसके बाद में चाहें तो फिर अपना रेस्ट की पूरीशन मे है यह बहुत इंपॉर्टन बात है उसके बाद में आपका जो बैक है और आपका जो पीछे की आपकी रीड की हड़ी है और इसके बाद आपकी जो गर्दन की नेक वगरा है इसको आपको स्केट रखना है फाइनल पोडिशन में इसके लावा अवाइड दा गैप बिट्व है कोई गैप वगरा नहीं होना चाहिए अगर है तो ठीक चीज नहीं है उससे आपको अवाइड करना है सबसे पहले तो आपका बैक का जो होता है फिर आपका जो कमर में पीछे की तरफ में जो दर्द होता है वो चला जाता है गर्दन का जो पेन है वो भी चला जाता है डा वगरा अंदर बाहर जाना वगरा जितना जादा आप यह आसंग करेंगे उतना जादा डाइफ्रेग्माटिक मुवमेंट्स वगरा जो है वह जादा बैटर होते चले जाते हैं यह एक इशारा है इस तरफ कि आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वह अच्छा गाम कर रहा ह इसके इलावा यह आपकी लंग कैपिसिटी बढ़ाने में काफी जादा योगदान करता है जब आप इस तरी के इस पर्टिकुलर पॉस्चर में बैठे हुआ हैं तो कहीना कहीं इसके चलते आपके जो है लंग्स वगरा पर थोड़ा सा स्ट्रेस पड़ता तो जादा आपक पशुषेट करता हैं पश्षीम उत्त आसन में दो वर्ट कर देता है है इसमें शब्द की तो फोर पर दर्षउम अमलुब बोलतेैं उसाले नहीं होरे यह अ मतलब है बैक आपके आपके जो पीट वगरा है या फिर आपका जो बैक बाड़ी है उसकी बाचीद यहां पर हो रही है और उत्तन का मतलब होता है stretch out करना तो दूसरे शब्दों में अगर आप इस तरीके के exercise करते हैं जिसते कि आपके पीछे की जो बाड़ी है या फिर आपकी बाड़ी का जो बैक पॉर्शन है अगर उसकी stretching हो रही है अगर वो stretch out हो रहा है तो पर इस चीज को पश्षी मुतासन बूला जाता है इस आसन में होता यह है कि जो आपकी बाड़ी का back side है खास तोर पर आपके spinal columns वगएरा जो stretch करते हैं आपके दोनों हाथ जो है आप ground से touch करके अपने दोनों पैरों को आगे की तरफ stretch करके और अपनी बाड़ी के अपर portion को एकदम इरेक्ट करकर इसमें बैठते हैं इन्हेल करते हुए आप सांस वगरा लेते हुए सांस अपने जितना हो सांस लेते हुए आप उतने तरह हो सके उतने तरह सांस ली है इसके बाद में stretch your back back and bend forward as much as possible इसके बाद में अब इस तरह साप आगे की तरफ उड़ गए दोनों आपके पैर जो है जमीन पर आगे की तरफ में आपके हाथ ऊपर की तरफ में दोनों पैर आगे की तरफ में है अब जितना जादा हो सक्या आगे की तरफ में जुकने की कोशिश करिए जितना आप जुक सकें आइडियल तो यह है कि आप अपने सर की नाग जो है अपने घुटनों से लगा दें बट वो बहुत से लोगों से होगा नहीं चाहें तो आप करके देख लिजेगा अगर आप शुरुआत में एक दो बार कर बहुत काफी लोगों से नहीं होगा तो जितना हो सके उतना जहला जुकते जाईए जितना आप जुक सके उसके बाद मेंको रहा है और पेरों के साइड से ग्राउंड पर टच होनी जाए है ठीक है जैसे यहां पर हो रहा है कि इस तरीके से अपने टोस बगरा को पकड़ र रखा है इनसे यहां पे इन्होंने अपने पैरों के पीछे में लगा रखी है और उसके मदद से इन्होंने इस तरीके से पकड़ रखा है आइडियल प्लैक्टिस यह होती ही कि अपने हातों से अपने टोस को पकड़ें और तब आपके अलबोस वगरा ग्राउंड पर लगें उसके हसाब से वो जैसा उसको ठीक लगे वैसा कर सकता है अब यह पॉश्यर वगरा जो है आपको मिंटेन करकर रखना है इस पर दा कैपसिल्टी क्योंकि यह रखने में बहुत तकलीव होती है ठीक है जी चाहें दो करकर देखिएगा यहां पर आपको बहुत जादा स्ट् करें और उसके बाद में जब आपको लगे कि अब हो गया तो फिर फाइनली आप अपने हातों को जो है रेस करते हुए वापस अपना उसी इनीशल पॉलिशन में आ जाएं कि आपके पैर आगे की तरफ हैं दंडासन में जैसे थे आपके हाथ अब उपर की तरफ हैं जो पर बात कर लेते हैं सबसे पहली चीज़ जो है कि आपको अपनी नीश को इसमें जितना हो सके उतना जदा स्ट्रेट रखना है अपकी नीश बगरा को इकदम स्ट्रेट पॉस्चर में अपने में नीचीज दूसरा आपकी नॉर्मल ब्रीफिंग इस पूरी प्रक्रिया में कंटीनियू रहनी चाहिए यह नहीं है कि अपन ने दंडासन में बैठ गाए थोड़ा सा जो है अपन हाथ उपर उठाये सांस लिए उसके बाद में आगे तरफ जितना जुके रहें तब तक अपनी सांसे रुक के बैठे रहें ऐसा नहीं करना है जब आप जुक रहें तब तो आपकी कम़र एगदम से जटका सा लग जा ऐसा नहीं करना है ठीके जी इसके बाद में अगर बहुत जादा कि तकलीव है का पीछ वगयरा में अगर बाक बिय्ड बहुत हो रहा है तो फिर आवाइट करें क्योंकि बैक बैक बें बढ़ जाना है अगर बैक पे नहीं है इसको आपको avoid करना है आप बात कर लेते हैं benefits वगरा की benefits क्या हैं तो सबसे पहली चीज तो यह कि आपकी इतना आगे की तरफ में जुकेंगे abdomen वगरा काफी stress पड़ता है तो यह आपके abdominal organs वगरा के functions को stimulate कर देता है और इसके चलते आपका digestion वगरा जो है जादा improve होता है दूसरा यह कि आपका constipation remove करने में काफी ज़्यादा योगदान करता है obesity है मुटापा इससे नहीं होता dysprapsia जो है वो आपको उसकी समस्या नहीं होती और seminal weaknesses वगरा जो है वो सब आपको महसूस नहीं होती है अंदर से जो आपको कमजोरियां लगती है वो सब महसूस होना बंदोती है इसके इलावा blood circulation वगरा जो है उसको बढ़ाने में मदद करता है blood pressure को reduce करता है वगरा जो है उसको आपका काटने में उसको कम करने में मदद करता है सबसे important बात कि आपकी स्पाइन की जो flexibility वगरा है उसको बढ़ाता है उसको यह काफी हद तक जो है enhance करता है चले आगे बढ़ता है अब जो next आसन है वो है सुप्त वजरासन सुप्त वजरासन जो है यह basically वजरासन का further development है सुप्त वजरासन में हम लोग करते यह हैं कि हम लोग लेटे लेटे जो है वजरासन लगाने की कोशिश करता है या फिर जब हम लोग लेटे हुआ है तब वजरासन की पुरिशन वग तो इसका नाम जो है इसलिए इसके basis पर सुप्त वजरासन दिया गया है जब सुप्त वजरासन आप लगा चुके होते हैं उसका जो फाइनल पॉश्चर आता है उसकी जो फाइनल पॉश्चर आती है कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है तो इसके आप एक नजर डालें यह तरी आपका जो है सुप्त वजरासन है यह आपकी फाइनल पॉश्चर यह पोजीशनिंग है इसमें इस तरह जब एकड़ता है हैं यह तरीक है तो आपको वजरासन की पोजिशन में बैचना बजरासन की जो आसन है उसके बाद में पीछे की तरफ में जो है आपको अपने आपको बेंड करना है बजरासन की मुद्धा में बैठ गा है पीछे की तरफ में जो है आपको बैंड करना है ठीक है जी and bend backwards taking the support of the hands, अपने हातों को straight कर लें और completely पीछे के तरफ में जो है इस तरीके से अपनी back के उपर ground के उपर लाई करें मगर ये जो posture है आपका वजरासन का ये तूटना नहीं चाहिए इसको as it is आपने maintain रखना है beginners में keep their hands on their respective अब अगर आपको जाबा problem आ रही है शुरू शुरू में नहीं हो रहा है या तकलीफ हो रही है तो आप अपने हाथों को जो है थाइस वगरा की ऊपर भी रख सकते हैं मगर जाब आपका अभ्याज अच्छा हो जाएगा तब अपने हाथों को जो है इस तरीके से आप अपना ग्राउंड बगरा पर आपको लगा के रखना है ठीक है जी इसके बाद अपर प्रैक्टिसिंग डिस पोडिशन वेल स्ट्रेश दा आंप बिहाइंड एंड अड अड़ अपने अपने जब फाइनली पॉश्य लगा रही है उसके बाद में पीछे की तरफ ले कर जाना है और जैसा इसके पहले वाले उसमें बताया था कि आपने एक आम की अलबो क में जो है आपको रहना है और इसको जो है आप सुप्त वजरासन बोलते है औरिजिनल पॉरीशन में जब आप लॉटकर आएंगे तब आपको क्या करना है फिर्स टेक आउट यो हैं प्लेस दें बाइदा साइट ऑफ यो बॉड़ी दोनों हातों को जो है पीछे से आप परेंगे आप किपना जुक पाते हैं क्या करते रहेंगे वज़रासन में बैट कई जाए भजरासन में बैट के धी दीरे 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 पीछे की तरफेंट में फेल्डी को है आपका यह लॉड़ेσιब्स थे कि द्युक चकर आपने नहीं से बाद में हात को बनद और र autician and the आपका ये नीचे का कुलमिला की सिंपल सी भाशा में बोला जाए ये पूरी चीज ये फैंसी अंग्रेजी तो इतना है कि आपका ये जो आप आपका वजरासन का पॉश्चर है वो तूटना नीच चाहिए जब आप अल्टीमेटली पीछे की तरफ में जाएं दोनों हातों को बिगिनर हैं तो फिर अपने दोनों हाथों को ठाई पर रख सकते हैं ठीक है क्योंकि स्ट्रेस आएगा अच्छा गाजा स्ट्रेस जो है पड़ता है इसके बाद में अब ये जो पॉश्चे से आ गया है इस पर इस तरीके से इस पर्टिकुलर पॉश्चन में रहें उसके इस तरह से इस तारह से पूरी की पूरी पॉश्चर को अप लगा रहें इसको जो है अप सब्सक्रों कहतैं है ऐसे यह बाबा राम देव का जो आपको पॉश्यर वगरा देख रहा है इस तरीके सा जो है यह सुप्त बजरासन क्या लाता है सबसे पहला विद्ध सपोर्ट आपको यह जो लेटे लेटे आपका जो लेटने वाली मुद्रा है इसमें आना किस तरह से हातों के मरत से इसमें आपकी नीज वगरा जो है फाइनली दोनों साथ में जुड़ी होनी चाहिए स्ट्रेस पुड़ेगा तो यह नहीं स्ट्रेस रिलीव करने के लिए आप अपनी दूनों नीज वगरा को जो है एक दूसरे से दूर कर देंगा है त्टीकर जी Do not strain the knees and thigh muscle. अब यहाँ पर इसमें बहुत ज़्यादा strain और अगर आपका knees में या फिर आपकी thighs में बहुत ज़्यादा strain आ रहा है तो फिर आप normal posture में आ जाएं. बहुत ज़्यादा शुरू शुरू में strain देनिंग की ज़रूरत नहीं है धीरे धीरे करें एकदम से क्योंकि यह होता नहीं है थोड़ा सा वक्त लगता है थोड़ा सा habit बनाने में टाइम लगता है उसके बाद में knee pain मेगरा हो रहा है तो obviously बाते फिर प्रक्टिस ना करें तो आपका abdomen जो है अच्छा कासा stretch up होता है तो abdominal muscles वगरा जो है उसके वो काफी ज़्यादा जो है strengthen होती है इसके लावा high blood pressure और साइटी का वगरा जो है उसके management में यह काफी ज़्यादा helpful है besides this अगर आपको constipation वगरा है तो उसकी रामबान recipe है रामबान इलाज है constipation वगरा की स होती है चले आगे बढ़ता है तो विद्धेस वी कम टू एंड ऑफ टुडेस सेशन आज का जो हमारा सेशन था इसमें हम लोग उने काफी सारे आसन वगरा जो है उनके बारे में जाना है और जो आसन पढ़ने के हमने अपनी प्रिवियस लेक्शर में जो हमने आसन वगरा पढ़ना शुरू किये थे उसी प्रक्रिया को हमने आगे बढ़ाया है नेक्स सेशन में भी हम लोग इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे और जो इसके बाद बेरिया साब के आसन वगरा दिये हुआ है एंसी आर्टी क्लास 11 की अपनी किताब में उनको हम लोग देखेंगे मग और वो सारी की सारी बातचीत नेक्स सेशन में आज का जो सेशन है इसको हम लोग यहीं पर समाप करते हैं आपसे विदा लेने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैगनेट ब्रेंस का जितना भी कंटेंट बगरा है जिसके लिए आपको किसी तरीके की ना तो कोई फी चैनल पर देख सकते हैं या फिर आप इसको हमारी वेब्साइट पर देख सकते हैं या फिर आप मैगनिट बेंस का आप डॉनलोड करकर वहां से बींप चल जाएगा उसके लावा दूसरे भी आपको डीजिपल. medium से इन पर यह चल जाएगा तो यहाँ पर जब आप आते हैं आपको यहाँ पे सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost प्रवाइड कराया जाता है स्कूल education में cbsc English to English and Hindi medium class 1 से लेके class 12 तक सारा का सारा content available है इसके बाद में आपका यूपी बोर्ड बिहार बोर्ड और जो सबसे बड़ी बात है कि जुड़ने के लिए questions के लिए क्यूरी के लिए फीडबाक के लिए आप हमें हमारी social networks पर follow कर सकते हैं Twitter पर available हैं Facebook पर available हैं Instagram पर available हैं तो जहां पर भी चाहें आप feel free to message any of your queries, any of your comments और feedbacks. So इसी note पर calling it the day and concluding the session अपना बहुत ध्यान रखें, खुश रहें, positive रहें, हसते मुस्कुराते रहें, most importantly जुड़े रहें magnet brains के साथ. Thank you. Jai Hind. मिलते हैं next session में.